बट ये judgement आने के बाद में supreme Court का judgement जो आया, कम से कम जो मामले होते हैं सात साल तक की कैद के, सात साल तक की सजा के, उनके अंदर सीधा रूप से अरेस्ट करने के लिए रोक लगा दी गई। इसमें आज भी इम्प्रिजनमेंट सजा का प्रावधान देखें तो तीन साल तक का है। तो क्या आज किसी को अरेस्ट किया जाता है डायरेक्ट रूप से? दोस्तों नहीं। इस केस के बाद कुछ गाइडलाइंस भी दी गई कि इन गाइडलाइंस को फॉलो करना बहुत जरूरी है। आज की दोस्तों वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे एक लैंडमार्क judgement के बारे में, जिस judgement के आने के बाद में देखा जाए तो अरेस्टिंग कुछ रुक सी गई, क्योंकि पहले अगर मामला कोई दो साल तीन साल का भी था जिसमें पुलिस अरेस्ट कर सकती थी तो पुलिस उसमें अरेस्ट ही करती थी, या फिर किसी भी तरह से जो भ्रष्टाचार है उसे इससे और हवा मिल रही थी, भ्रष्टाचार और ज्यादा फैल रहा था। बट ये judgement आने के बाद में supreme Court का judgement जो आया, कम से कम जो मामले होते हैं सात साल तक की कैद के, सात साल तक की सजा के, उनके अंदर सीधा रूप से अरेस्ट करने के लिए रोक लगा दी गई। मतलब कि आप सीधा रूप से अरेस्ट नहीं कर सकते अगर कोई भी मामला सात साल तक की सजा का ऐसा कोई मामला होता है। दोस्तों जो judgement है, judgement बहुत ज्यादा फेमस है, Arnesh Kumar versus state of Bihar 2014 का दोस्तों judgement है। 41 ए का नोटिस देना यहां से दोस्तों बहुत ज्यादा शुरू हुआ। हालांकि 41 ए का नोटिस तो किसी भी अपराध में दिया जा सकता है, फिर चाहे पॉक्सो ही क्यों ना हो, फिर चाहे मर्डर ही क्यों ना हो। ये डिपेंड करता है केस टू केस कि सामने वाले को जिसे वो नोटिस दिया जा रहा है उसका क्या रोल है, क्या इन्वॉल्वमेंट है। तो आज हम Arnesh Kumar judgement की बात करेंगे, क्या गाइडलाइंस है, क्या रूपरेखा है और क्या कहा गया कोर्ट के द्वारा। ज्यादा कुछ जानने के लिए इस judgement के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Criminal Practice और मेरा नाम है Virender Verma. दोस्तों हालांकि हमने पहले भी बहुत सारे judgements पर अब तक वीडियोस बनाई है और मैक्सिमम ऑफेंसेस के judgements आपको हमारे इसी चैनल पर मिल जाएंगे। तो बाकी और भी judgements के लिए जो भी judgement पर आप वीडियो चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं या डिटेल में चाहते हैं तो भी बताएं, ताकि हम उस पर आपके लिए एक वीडियो लेकर आ सकें। तो इस केस के थोड़े फैक्ट्स के बारे में जान लीजिए। जो कि पत्नी है जिसका नाम श्वेता किरण है, जो कि 2007 में इन दोनों की शादी हुई थी, जिसके बाद में कुछ वक्त के बाद दोनों के बीच में खटपट शुरू हो गई और ऐसे में पत्नी के द्वारा पति पर लगाए जाते हैं कुछ आरोप, जैसे कि उसमें ऐसा कहा गया कि सास ससुर ने आठ लाख रुपए मांगे, मारुति कार मांगी, एयर कंडीशनर मांगा, टेलीविजन मांगा और ये सब मांगने के बाद में एक और चीज देखी गई कि जो लड़का था उसको भी बोला गया कि हम तेरी दूसरी शादी करवाएंगे। तो दूसरी शादी करने की धमकी भी दी गई इस महिला को। जब ये सब चीजें हुई तो उसने जाकर पुलिस में कंप्लेंट कर दी और जो कंप्लेंट दर्ज हुई 498 ए में। यहां से दोस्तों ये केस शुरू होता है। हालांकि आज भी अगर हम 498 ए को देखते हैं जो कि बीएनएस का सेक्शन अभी पिचासी बन गया है, इसमें आज भी इम्प्रिजनमेंट सजा का प्रावधान देखें तो तीन साल तक का है। तो क्या आज किसी को अरेस्ट किया जाता है डायरेक्ट रूप से? दोस्तों नहीं। इस केस के बाद कुछ गाइडलाइंस भी दी गई कि इन गाइडलाइंस को फॉलो करना बहुत जरूरी है, वरना पुलिस पर कार्रवाई की जाएगी। इवन मजिस्ट्रेट साहब ने भी अगर कुछ गलती कर दी इस केस में तो उनके ऊपर भी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी, डिपार्टमेंटल जांच की जाएगी। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सबको बताना चाहूंगा, आप में से कोई भी नए वकील साहब हैं, कोई भी लॉ स्टूडेंट है, कोई भी अभी कानून की जानकारी ले रहा है या आप पर कोई भी केस मुकदमा दर्ज हुआ है और कोई भी किसी भी तरह के सवाल आपके दिल में है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपको हम रिप्लाई जरूर करेंगे। हो सकता है हमारे किसी रिप्लाई से आप अपने केस से बाहर निकल सके। अब आते हैं वीडियो पर वापस। दोस्तों 41 ए को कुछ इस तरह से आप समझिए, जहां पर सिर्फ 41 की अगर हम बात करें तो वहां बोलता है when police में अरेस्ट विदाउट वारंट, जहां पर कि पुलिस बिना किसी वारंट के आपको अरेस्ट कर सकती है। बट यहां 41 ए में बोला गया notice of appearance before the police officer, मतलब कि एक नोटिस आपको दिया जाएगा कि पुलिस ऑफिसर के सामने आकर आप पेश होइए, उसे कुछ सवाल जवाब पूछने हैं। तो ऐसे में यह बोला गया कि अगर कोई भी ऐसा अपराध होता है जिसकी सजा सात साल या सात साल से कम है, सात साल तक के वाले मामलों में आप सीधा किसी को ऐसे अरेस्ट नहीं करेंगे, उसे आप एक 41 ए का नोटिस देंगे, उसे अपनी बात रखने का मौका देंगे। और साथ ही साथ ये बोलने के साथ साथ ही यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस दी गई कि इन गाइडलाइंस को फॉलो करना बहुत जरूरी है, वरना तो जो अरेस्ट है उसे इलीगल माना जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो गाइडलाइंस दी गई, गाइडलाइंस में बोला गया कि जितने भी राज्य हैं, राज्य सभी राज्य सरकारें अपने पुलिस अधिकारियों को निर्देश दें कि जब भारतीय दंड संहिता की धारा 498 ए के तहत मामला दर्ज हो तो वे स्वयं मतलब खुद वो गिरफ्तारी ना करें, बल्कि CrPC की धारा 41 में जो चीजें मेंशन है उसके तहत गिरफ्तारी की आवश्यकता के बारे में पहले खुद को संतुष्ट कर लें कि इस इंसान को अरेस्ट करना जरूरी है भी या नहीं। अगर ऐसे ही आप अरेस्ट कर लेते हैं बिना किसी रीजन के तो खुद पुलिस वाला उसमें प्रॉब्लम में आ सकता है। दोस्तों दूसरी गाइडलाइन ये दी गई कि चेकलिस्ट तैयार करनी पड़ेगी पुलिस को जब भी आप किसी भी इंसान को वहां पे अरेस्ट करते हैं। जो सब क्लोज बोलता है 41 का बी और इसका सबसेक्शन 2 जो इसमें बोलता है कि जब भी आप किसी को अरेस्ट करेंगे तो यहां पर आपको प्रॉपर तरीके से एक चेकलिस्ट बनानी पड़ेगी अगर आप किसी को अरेस्ट करते हैं। साथ में ही दोस्तों एक और गाइडलाइन दी गई कि जब भी आप किसी को भी अरेस्ट करेंगे तो वहां पर आपको उसके रीजन ऑफ अरेस्ट कि आपने उसे अरेस्ट क्यों किया ये सब बताने पड़ेंगे, उसके अरेस्ट के रीजन क्या है, चेकलिस्ट प्रिपेयर करनी पड़ेगी और साथ में ही मजिस्ट्रेट साहब को उस वक्त देने पड़ेंगे जब आप मजिस्ट्रेट साहब के सामने जाके पेश करते हैं। ये एक और दोस्तों गाइडलाइन दी गई। दोस्तों यहां पर सिर्फ पुलिस को ही नहीं, यहाँ मजिस्ट्रेट साहब का भी रोल मेंशन कर दिया गया कि मजिस्ट्रेट साहब के सामने जब भी किसी को लाया जाएगा तो वहां पर वो चेकलिस्ट को देखेंगे, साथ में ही ऑथराइज करेंगे डिटेंशन, मतलब किसी को जेल भेजने से पहले उस चेकलिस्ट को चेक करेंगे और खुद को सेटिस्फाई करेंगे कि यहां पर किसी को जेल भेजने के लिए रीजंस ठीक तरह से मेंशन है भी या नहीं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर एक गाइडलाइन और भी आई कि कभी भी जैसे कि decision not to arrest, police वाले कई बार किसी इंसान को अरेस्ट नहीं करते हैं, कई बार साठगांठ हो जाती है, कई बार पुलिस की मिलीभगत होती है, कई बार पुलिस के जानकार लोग मिल जाते हैं। तो ऐसे में अगर पुलिस किसी को अरेस्ट नहीं करती है तो ऐसे में दो हफ़्ते के अंदर अंदर रिपोर्ट करनी पड़ेगी, बताना पड़ेगा कि मैंने इस इंसान को क्यों अरेस्ट नहीं किया, मजिस्ट्रेट साहब को ये बताना पड़ेगा। पर दोस्तों आपको क्या लगता है इस गाइडलाइन का फॉलो किया जाता है? साथ में ही छठी गाइडलाइन ये दी गई कि नोटिस ऑफ़ अपीयरेंस, अब किसी भी इंसान का ऐसे अपराध में नाम आया जिसकी सजा सात साल तक की है, तो ऐसे में आप सीधा उसको अरेस्ट नहीं करोगे, आप 41 ए का एक नोटिस दोगे, नोटिस ऑफ़ अपीयरेंस का, उस इंसान को बुलाओगे और अगर इंसान आपके पास आता है 41 ए का कंप्लायंस करता है, आपको सब चीज़ें बताता है और ये आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। अगर आपने नोटिस नहीं दिया, ऐसे ही किसी को अरेस्ट कर लिया तो उस अरेस्ट को इलीगल माना जाएगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ़ और सिर्फ़ इन चीज़ों को मान लिया, देख लिया और आपने कंप्लायंस नहीं किया। 41 ए का नोटिस किसी को दे नहीं रहे हो, चेकलिस्ट आप बना नहीं रहे हो, जो स्टेट गवर्नमेंट ने जो भी इंस्ट्रक्शंस दिया फॉलो नहीं कर रहे हो। अगर आप नहीं करोगे तो अब ऐसे में जितने भी वो पुलिस वाले हैं जो कि इस बात को फॉलो नहीं कर रहे हैं, उनके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी, डिपार्टमेंटल एक्शन होगा और साथ में ही उनके ऊपर जो चार्जेस लगाए जाएँगे पुलिस ऑफिसर्स के ऊपर अगर उन्होंने ऐसी कोई हरकत की या फिर जो आदेश है कोर्ट का नहीं माना। क्योंकि जैसा मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो अपना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ इंडिया है उसमें आर्टिकल 141 यही बोलता है कि जो भी कुछ Supreme Court के द्वारा कहा जाता है वो देश का कानून बन जाता है, वो नजीर बन जाता है और उसे फॉलो करना सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। दोस्तों यहीं पर जो आठवीं गाइडलाइन है इसमें एक बात और बताई गई कि कोई भी मजिस्ट्रेट साहब किसी को भी डिटेंशन में डाल देते हैं, जेल भेज देते हैं और जेल भेजने के वक्त कोई भी रीजन वहाँ मेंशन नहीं करते हैं, स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं डालते हैं किसी को जेल क्यों भेजा गया, तो ऐसे मजिस्ट्रेट साहब पर भी वहाँ के हाई कोर्ट के द्वारा अप्रोप्रिएट एक्शन हो सकता है। तो ये सिर्फ़ पुलिस वालों के लिए ही नहीं है, मजिस्ट्रेट साहब के लिए भी है। और जब ये दोस्तों judgement आया था तो तब से पूरी रूपरेखा ही बदल गई अपने देश में। अपने देश में किस तरह से दोस्तों अरेस्टिंग होती है, किस तरह से पुलिस पहले अत्याचार करती थी हर चीज़ के लिए किसी भी इंसान को अरेस्ट कर लेना, अब दोस्तों ये सब नहीं चलेगा। तो Arnesh Kumar judgement के बारे में जो मैंने आपको बताया और भी कई सारी इसके बारे में बातें हैं जो डिटेल में अगर हम वीडियो बनाए तो बता सकते हैं। आप में से कोई भी किसी भी judgement के बारे में कुछ जानना चाहता है, किसी सेक्शन के बारे में जानना चाहता है, कोई भी किसी लॉ के बारे में जानना चाहता है, कमेंट बॉक्स में अपने सवालों को पूछें, आप हमें सजेस्ट करें नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहते हैं। आप अपने केस को लेकर कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें। हो सकता है हमारे की सजेशन से आप अपने केस से बाहर निकल सकें। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।